गैस मेरे पास है Samsung की तरफ से ब्राइनी स्मार्टफून Samsung Galaxy A4 तो आप यहाँ पर देख सकते हूँ आज इस वीडियो में इसका टिफ्स और ट्रिक्स यूँकर फिटर्स में आप लोगों के साथ सेयर करूँगा तो आप यहाँ पर देख सकते हो इस फोन में आपको फ्लोटिंग वीडियोज का फिटर्स दिखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर आकर आप काम कर सकते हूँ अगर आप चाहते हो तो इसको चूटा करके यहाँ पर एप में करके यहाँ पर दूसरा कोई application पर भी आप काम कर सकते हो तो इस features को कैसे on करना है जैसे कि जो फोन आता है water drop notch के साथ और water drop notch के आसपास में एक light effects दिखाई दे रहा है जो light hard time on रहता है कोई भी application को open करता हूँ जो light हो hard time on रहता है तो इस light को मैंने कैसे on किया अगर आपका phone off है अब तुरंत camera application को open करना चाहते हो तो अब यहाँ पर तुरंत camera application को open कर सकते हो तो इस सब कुछ features के बारे में detail में जानले के लिए वीडियो आप इंड तक जुरू दिखते रहे है यहाँ पर आप दिख सकते हो मैं जितनी बार phone को lock करता हो तो यहाँ पर lock skin का wallpaper जो है हार बार change हो रहा है तो इस features को मैंने कैसे on किया तो इसको on करने के लिए आपको जाना होगा सिधा settings के तरफ और यहाँ पर wallpaper and style के उपर click करना है और यहाँ पर थोड़ा सा scroll करके आप नीचे के तरफ आना होगा यहाँ पर lock skin all paper service देखा देगा तो यहाँ पर आपको tap करना होगा और यहाँ पर glance on Samsung इसको आपको select कर लेना है इस पून में brief pop-up notification देखने को मिल जाएगा तो यह जो features से default on नहीं रहता है इसको on करने के लिए आपको जाना होगा सिधा settings के तरफ और यहाँ पर आपको आना होगा notification के तरफ और यहाँ पर brief को आप on कर लीजिए अगर आप चाते हो तो किसी भी specified application के उपर इसको on या off भी कर सकते हो तो यहाँ पर brief pop-up settings देखाए देगा तो यहाँ पर आपको आना होगा यहाँ पर h lighting style देखाए देगा यहाँ पर तरह तरह का lighting style है तो आपके मज़े से कोई भी एक lighting style को आप चूच कर सकते हो यहाँ पर आप देख लीजिए जब incoming notification आएगा तो आपके phone में ऐससे so होगा इसके बाद आपको डान पर click करना होगा यहाँ पर color by keywords तो आप यहाँ पर keyword का color को भी choose कर सकते हो अगर आपका phone off है आप तुरांथ camera application को open करना चाहते हो तो यहाँ पर power button को आप दो बार trap करिए तो यहाँ पर camera application जो तुरांथ खुल कर आ जाएगा तो यह जो feature से default on नहीं रहता है इसको on करने के लिए आपको जाना होगा सिधा settings के तरफ और यहाँ पर आपको थोड़ी से scroll करके आना होगा सिधा advanced features के तरफ और यहाँ पर देखाए देगा आपको सिधा side key के उपर click करना है यहाँ पर quick launcher camera देखाए देगा अगर आप चाहते हुँ तो आप 10 application को यहाँ पर open कर सकते हो यहाँ पर आपको यहाँ पर आना होगा इसके बाद आपको कुछ विए- plugins को select करना होगा जिस application को तुरंथ open करना चाहते हो इस phone में आप किसी विए- backsicle to add करके रख सकते हो इसके लिए आपको जाना होगा सिधा Settings के तरह और यहाँ पर आपको आना होगा सिधा Home Skin के तरह और यहाँ पर थोड़ी सी स्कॉल करके यहाँ पर नेची के तरह आना होगा और यहाँ पर Hide Apps देगने को मिल जाएगा तो यहाँ पर मैं Amazon Application को Hide कर देता हो इसके बार Done पर क्लिक करता हो तो इसके बाद आप यहाँ पर देख सकतो हो यहाँ पर Amazon Application यहाँ पर नहीं देखाए दे रहा है तो अगर आप इसको unhight करना चाहते हूँ फिर से आपको जाना होगा सिधा सेटिंग के तरफ यहाँ पर home screen के तरफ आना होगा और यहाँ पर hide apps के तरफ आना होगा Hide application को आपको unhight करना होगा इसके पर down पर click करना होगा यहाँ पर app अना हो जाएगा Spoon में one hand mode का features देगने को मिल जाएगा तो आप यहाँ पर देख सकते हूँ one hand mode मैंने on करके रखा हूँ तो यहाँ पर one hand mode पर phone यहाँ पर open हो गया अगर आप चाहते हो तो यहाँ पर काम कर सकते हो इसको 你 giable करने के लिए यहाँ आपको tap करना होगा यहाँ पर discipline हो जाएगा का feature से default on नहीं रहता है असके लिए आपको जाना होगा सिधा Settings के तरब ओर यहाँ uw करने चाहेँ कर्ल 22 यहाँ पर आप देखसक्ट आपको लाइट जो है तुन्त आयकफ हो जाता है यह जो फीचर से डिफॉल्ट और नहीं रहता है इसको अन करने के लिए आपको जाना होगा सिधा सेटिंग्स के तरफ और यह थोड़ी सी स्कॉल करके आपना होगा एडवांस फीचर के उपर क्लिक करना है यह बर मोसान एंजिसर दि करने के बाद यहां पर जो आइकोन दिखाए देगा यहां पर आपको टैब और आपको टैब करना होगा और यहां पर दिखाए देगा ओपन इन पॉप आप फीव देखाए देगा तो यहां पर आपको टैब करना है तैब करने के बाद यहां पर फ्लोटिंग विंडोज मे तो यहां पर आपको Tap करना होगा छोटा होकर एक application में Convert हो जाएगा तो यहां पर आप काम कर सकते हूँ जब चाहो तो यहां पर tap करके यहां स्कीन को open कर सकते हो इसको इसको disable करना के लिए फिट से यहां पर क्लिक करना होगा यहां पर क्रॉस बटम देखा है यहां पर क्रॉस बटम करना है यहां पर disable हो जाएगा यहां पर आप देख सकते हो जब मैं single swipe करता हूँ तो यहां पर brightness control नहीं होता है तो दूसरी बार आपको swipe करना होगा इसके बाद brightness control यहां पर so हो रहा है तो यहां पर आप देख सकते हो जब मैं single swipe करता हूँ तो यहां पर brightness control आ गया है इस पोन में आप same time में wifi and hotspot को on कर सकते हो तो आप यहां पर देख लिजिए मेरा wifi जो on है अगर आप चाहते हो तो यहां पर hotspot को भी आप on करके use कर सकते हो आपका hotspot नहीं होगा तो इसके जरी क्या होगा आप आपका wifi का password को ना share करके इस device के जरीए दूसरा कोई device को आप internet share कर सकते हो इस पोन में auto call recording का features लगने को मिल जाएगा इसको on करने के लिए आपको जाना होगा सिधा settings के तरफ और यहां पर three dot में click करना होगा और यहां पर settings के उपर आपको click करना होगा और यह दोस्तों आप में बताता हूँ यहां पर water drop notes के आसपास में जो light दिखाई दे रहा है इस light को मैंने कैसे on किया जो किसी भी application को open करने के बाद भी यहां पर hard time on रहता है camera application को open कर लिए थिर भी यह light है on है तो इस option को on करने के लिए आपको एक चोटी सी कम करना होगा मेरा description को आप चेक कर सकते हो कि application का download link मिल जाएगा जिसका नाम रहने वाला है ring ring application इस application को आपको download करके install कर लेना है बहुत ही चोटी MB का app है लेकिन बहुत ही useful app रहने वाला है इसको install करने के बाद आप सीधा आ जाओगे इसका home screen के तरफ तो यह पर home screen के तरफ आने के बाद एक button तो circle को थोड़ा उपर की तरफ कर दीजे करने के बाद यहां पर water drop knowledge के आसपास में अच्छी तरीके से position में लग जाएगा इसके बाद आपको color को slate करना होगा तो यहां पर color के उपर click करना है यहां पर single color को चूच करना होगा यहां पर tap करने के बाद यहां पर RGB यह दिखा इसको up and down करिए अपका मन पसंद color आ जाएगा हैज के बाद एक code आने वाला है इस code को आपको क्या करना होगा coffee करना होगा यहां पर copy करने के बाद यहां पर down पर click करके यहां पर okay पर click करना होगा outer ring color दिखा देगा तो यहां पर hatch के बाद जो code अपने coffee किया था आपका जो favorite color का code है इसको आपको यहां पर आगर फिर से पको paste कर देना है इसके बाद okay पर click करना होगा तो आपका काम जो यहां पर खतम हो जाता है जो light हो hard time on रहेगा और दिखने में काफी खुबसरत भी लगता है अगर आप इस option को on करना चाहते हूं मेरा description को check कर यह application का download link आपको मिल आएगा बहुत ही चोटी एंबी का application है लेकिन आपका phone को और भी खुबसरत बना देगा आपके lock skin में धेर सारी hidden features रहने वाला है इसके लिए आपर clock के उपर click करना होगा यहां पर जो music आपने recent play के आता है यहां पर आपको देखा देगा उसके साथ next alarm कब बजएगा यहां देखा देगा अब तुरांत यहां पर voice को record कर सकते हो अगर आप चाहते हो यहां पर setting में आकर धेर सारी features को आप यहां पर input भी कर सकते हो जैसे कि weather देखा देगा उसे के साथ today schedules भी देखा देगा यहां digital oil blink देखा देगा तो आपके मर्जी से आप कोई भी features को यहां पर आप ऐसे swipe करते हो यहां पर Google discover का जो page हो खुलकर आ जाता है इसको अगर आप disable करना चाहते हो कर सकते हो इसके लिए आपको home screen मेरे से tap and hold करके रखना होगा यहां पर settings के ओपर click करना है और यहां पर देखा देगा at media page to home screen यहां पर Google discover देखा देखा दे रहा है तो इसको आप करना होगा यहां पर disable करने के बाद आप यहां पर देख लीजिए Google discover का जो page है और यहां पर remove हो गया है और आपका home screen यहां पर clean हो गया है तो यहां पर आप देख सकते हो जो navigation बटन देखा दे रहा है इसको अगर आप चाहते हो तो customize कर सकते हो आपके मर्जी से तो इसके लि अब लोग QR code को scan करने के लिए बहुत सारा application को use करते हो लेकिन इस पून के अंदर default QR scanner देखने को मिल जाएगा जो यहां पर उपर की तरफ रहने वाला है यहां पर tap करने के बाद camera application open हो जाएगा और यहां पर आप कोई भी QR code को scan करके आप यहां पर rate कर सकते हो या कुछ भी paar button को सेम टाइम और परNow नहें पर जाएगा तो आप यहां पर दिख सकते हो तो यहां पर यहांपर कर सकते हो तो अगर आपको चाते होगा सिधा सेटिंग्स के तरफ और यहांपर आपको आना होगाóc एडवान्टी के ऊपर क्लिक करना है यहां डिखाए देगाए था यहा अगर आप चाहते हो तो स्किन सोट का फोटो में आप यहां पार जो स्टेटस बार और नेविगाशन बार है इसको आप हाइड भी कर सकते हो इसके लिए इस अप्सान को आप अन कर दीजिए यह तो था कुछ फिचास इस फोन का कैसा लगा यह वीडियो आप मुचे कॉमेंट पर जो बता सकते हो